Hello everyone and welcome back once again for the sessions of class 11 accountancy. देखिए, हमने लास्ट सेशन में जो Bills of exchange नाम का चैप्टर हम कवर कर रहे हैं, इसमें एक डिफरेंस पढ़ा था जिसमें हमें ऑन डिमांड या एट साइट कुछ इस तरीके का कंसेप्ट हमें देखने को मिला था। चलिए आज हम सबसे पहले यही कुछ कंसेप्ट्स क्लियर करते हैं, देन उसके बाद Bills of exchange की अकाउंटिंग ट्रीटमेंट भी समझेंगे कि क्या होती है। So what do we mean by bill at sight? देखो, Bill of exchange जब बनता है तो उसके साथ कुछ ये टर्मिनोलॉजीज जो कि आपको विजिबल हो रही हैं आपकी स्क्रीन पर, ये हमें देखने को मिल सकती हैं। So the number one is bill at sight. देखो, साइट का मतलब होता है दिखने पर, जब डॉक्यूमेंट दिखाया जाएगा, प्रेजेंट किया जाएगा, तो in a bill of exchange the expressions at sight और ऑन प्रेजेंटेशन, अगर बिल पर कुछ इस तरीके की चीज लिख दी जाती है, कोई स्पेसिफिक डेट नहीं मेंशन की जाती है, तो ये माना जाता है कि जो बिल है वो पेबल ऑन डिमांड है, कि जब डिमांड की जाएगी उस वक्त उस कागज के टुकड़े के आधार पर हमें बिल की पेमेंट करनी होगी। So if no time for presentation is mentioned in the bill, it is payable on demand. Bills payable on demand becomes due as soon as the bill is presented for payment. तो अब इसमें बेसिकली क्या हुआ, कोई फिक्स टाइम तो रखा नहीं गया है, कोई स्पेसिफिक डेट तो रखी नहीं गई है, इसलिए जब बिल शो कर दिया जाएगा, प्रेजेंट कर दिया जाएगा, उसी वक्त वो पेमेंट के लिए ड्यू भी हो जाएगा। वेरी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट ये है कि ऐसे बिल्स के साथ कोई वो थ्री days of grace का कंसेप्ट उभर कर नहीं आता है। लेकिन अगर अब हम बात करें bill after date, तो इसमें क्या है, अगर एक बिल एक स्पेसिफाइड फिक्स्ड पीरियड के लिए बना है और उस पर after date भी लिखा हुआ है, दैट मीन्स कोई एक पर्टिकुलर टाइम, एक पर्टिकुलर डेट साथ में मेंशन की गई है बिल की, जैसा कि आपको एक स्पेसिमेन में दिखाया गया था, तो इसलिए ये जो after date वाला कंसेप्ट है, अगर ये लिखा हुआ है तो इसका मतलब होता है कि ड्यूरेशन जो होगी बिल की वो कब से शुरू होगी, जब बिल ड्रॉ किया गया था ड्रॉअर के द्वारा उस वक्त से। The period of the bill begins to run from the date of drawing the bill, कि जब बिल ड्रॉ किया गया है उस तारीख से टाइम पीरियड शुरू हो जाएगा। और ऐसे बिल्स में वो थ्री days of grace वाला टाइम पीरियड भी एग्जिस्टेंस में आता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर है कि अगर कोई बिल बना है, फर्स्ट जनवरी को बना है, दो महीने का बिल है और उस पर after date लिख दिया गया है, और लेकिन ऐसे बिल की एक्सेप्टेंस जो है वो मान लो पंद्रह जनवरी को हुई है, तो अब आप खुद सोचो कि आप कब से काउंट करोगे टू मंथ्स, आप फर्स्ट जनवरी से काउंट करोगे या फिफ्टीन जनवरी से काउंट करोगे। अगर after date ऐसा लिखा गया है तो जब बिल बन गया है तभी से इसको काउंट करना शुरू कर दिया जाएगा। तो इसलिए जो due date बनेगी वो हम फर्स्ट जनवरी के बाद टू मंथ्स काउंट करेंगे और थ्री डेज ग्रेस के भी ऐड करेंगे। जैसा कि हमने लास्ट सेशन में ये कुछ कंसेप्ट्स देखे हैं, समझे हैं। तो फोर्थ मार्च जो है वो हमारी बनेगी due date. लेकिन फिर से अब एक और कंसेप्ट, अगर bill after sight word expression लिखा हुआ होता है, the expression after sight in the bill of exchange means after accepting, इसका मतलब ये है कि जब बिल को एक्सेप्टेंस मिल जाएगी तब वो सिर्फ ड्राफ्ट नहीं रहेगा बल्कि Bill of Exchange बन जाएगा, और तब उसी टाइम पीरियड के बाद हम एक्चुअली जो ड्यूरेशन है उसे काउंट करना शुरू करेंगे। जैसा अगर मैं ऊपर वाली एग्जाम्पल में ही आपको कहूं तो अगर after sight word लिखा हुआ हो तो हम जो टू मंथ्स काउंट करेंगे वो फिफ्टींथ जनवरी से काउंट करना शुरू करेंगे, ना कि फर्स्ट जनवरी से। यही बात आपको यहां पर भी बता रखी है। Thus, where a bill is payable at a fixed period after sight, the period begins to run from the date of acceptance. ये हल्के हल्के पॉइंट्स हैं जो कि आपको एमसीक्यू में काम आ सकते हैं कि कब डेट ऑफ ड्राइंग से काउंट किया जाना चाहिए, कौन सा बिल होता है जिसमें डेट ऑफ एक्सेप्टेंस से काउंटिंग करनी शुरू होनी चाहिए, कौन सा बिल होता है जिसमें थ्री डेज ऑफ ग्रेस जो है वो कोई इंपॉर्टेंस नहीं रखते हैं। तो इस तरीके से ये तीन कंसेप्ट्स जो हैं वो हमें स्पेसिमेंस की फॉर्म में देखने को मिल सकते हैं कि कुछ इस तरीके का कंसेप्ट हो या नहीं हो। ये सिर्फ थ्योरेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से है हमें, अदरवाइज हमें प्रैक्टिकली ऐसा कुछ भी हमें इनमें देखने को नहीं मिलेगा। तो I hope कि आपको ये तीनों पॉइंट्स क्लियर रहे और अब आपको वो डिफरेंस में भी कोई कंफ्यूजन नहीं रही होगी जो कि हमने लास्ट सेशन में डिस्कस किया था। ये था वो पॉइंट स्टैंपिंग से रिलेटेड वाला जिसमें हमने ये ऑन डिमांड वाला कंसेप्ट देखा था। तो अब इस पॉइंट में हमें कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए कि अगर बिल जो है अगर वो एट साइट प्रेजेंटेशन होने पर पेबल बनता है तो उस केस के बिल्स में किसी तरह की कोई स्टैंपिंग करने की जरूरत नहीं होती है। अदरवाइज अगर after date या after sight वाला कंसेप्ट हो तो वहां पर स्टैंपिंग करने की जरूरत पड़ेगी। लेकिन Promissory notes के केस में हमने ये पढ़ा था कि स्टैंपिंग हर एक केस में, तीनों केस हमने आज देख लिए हैं, हर एक केस में स्टैंपिंग होना जरूरी है।
Now let's begin with our accounting treatment, जिसके रिगार्डिंग बेसिकली हमें एग्जाम्स में क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। तो आज हम हमारे प्रैक्टिकल कंसेप्ट की तरफ आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि किस तरह से Bills of Exchange को बुक्स में ट्रीट किया जा सकता है। देखो, सबसे पहला एक कंसेप्ट, बिल एक ही है लेकिन पार्टीज बेसिकली सबसे पहले दो एग्जिस्टेंस में आती होती हैं। एक तो वो जिसने गुड्स सेल की हैं और दूसरा वो जिसने गुड्स परचेज की हैं। तो वही एक बिल जो है ना, दोनों पार्टीज के पॉइंट ऑफ व्यू से दो कैटेगरीज में उभर कर आता है। एक बिल्स रिसीवेबल की फॉर्म में, दूसरा बिल्स पेएबल की फॉर्म में। अब कैसे उभर कर आता है? देखो, the person who is entitled to receive money draws the bill, that means he is the seller. उसने कुछ बेचा है इसीलिए उसे बदले में पैसे मिलेंगे ना। तो यहाँ पर इस लाइन में जिस पर्सन की बात की गई है वो है सेलर ऑफ गुड्स, उसने बिल ड्रॉ किया है। तो यहाँ पर आपको जो बेसिक मीनिंग बताया गया है बिल का, वो Bill of Exchange के पॉइंट ऑफ व्यू से बताया गया है, Promissory note के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं बताया गया है। And gets it accepted from the person who is liable to pay. अब लाइबल टू पे कौन है? जिसने गुड्स उधार पर खरीदी हैं, परचेजर ऑफ गुड्स जो है वो अपनी एक्सेप्टेंस देगा। और इसका मतलब वो बंदा यानी कि वो जो ड्रॉई है, वो जो परचेजर है गुड्स का, वो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से अब ये बिल क्या बनना चाहिए। देखो, एक है रिसीवेबल, रिसीव होने के लायक। रिसीव किसने करना है? जिसने बिल ड्रॉ किया है, ड्रॉर यानी कि सेलर। तो सेलर के पॉइंट ऑफ व्यू से जो बिल है वो बिल्स रिसीवेबल बन जाता होता है, और परचेजर के पॉइंट ऑफ व्यू से यानी कि ड्रॉई के पॉइंट ऑफ व्यू से वही बिल क्या बन जाता होता है, बिल्स पेएबल बन जाता है। तो as such the same bill is a bills receivable from the point of view of the drawer and a bills payable from the point of view of the acceptor, जिसको ड्रॉई भी कहा जाता है। In the other words, same bill is an asset. अब फिर से देखो, बहुत अच्छा पॉइंट, बिल्स रिसीवेबल एसेट बन जाता है। हमने जिससे पैसे रिसीव करने हो वो बंदा हमारा डेटर होता है। यहाँ पर वो डेटर का रूप नहीं ले रहा, यहाँ पर वो बिल्स रिसीवेबल का रूप ले रहा है, लेकिन है तो हमारी एसेट ही ना जिससे हमने पैसे रिसीव करने हैं, हमारा उस पर हक हो गया ना उसके उस पैसों पर, तो इसलिए बिल्स रिसीवेबल हमारी एसेट होता है। या अगर हम कहें ड्रॉअर के पॉइंट ऑफ व्यू से समझें तो वो ड्रॉअर के पॉइंट ऑफ व्यू से उसकी एसेट है। और इसी तरह से दूसरी साइड पर जो बिल्स पेबल है वो एक्सेप्टर या यूँ कहेंगे ड्रॉई के पॉइंट ऑफ व्यू से उसकी लाइबिलिटी बन जाता है।
अब हमारे पास ये डिफरेंट केसेस या यूजेस उभर कर आते हैं ऑफ बिल्स रिसीवेबल। अब बहुत ही ध्यान से देखिए, आपको यूजेस ऑफ बिल्स रिसीवेबल कहा गया है, बिल्स पेएबल नहीं कहा गया है। जिसने बिल्स पे करने हैं वो अपनी लाइबिलिटी को किसी थर्ड पार्टी को शिफ्ट नहीं कर सकता है। He is liable to pay, तो इसलिए due date पर वो पेमेंट जरूर करेगा या उसे जरूर करनी चाहिए। लेकिन, लेकिन जिसके पास बिल रिसीवेबल की फॉर्म में आता है, मतलब एक एसेट की फॉर्म में आता है, ड्रॉअर जो होता है वो अगर चाहे तो अपने उस बिल्स रिसीवेबल के साथ कुछ डिफरेंट डिसीजंस ले सकता है, उसके रिगार्डिंग कुछ अलग-अलग डिसीजंस ले सकता है, जिसमें से आज हम सबसे पहला डिसीजन जो है ना उसे प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से भी समझेंगे और एक practical Question भी करेंगे। तो देखो, मैं आपको पहले हल्का सा हिंट दूँगी चारों केसेस का, फिर उसके बाद हम फर्स्ट केस जो है वो इन डिटेल समझेंगे। A party which holds a bills receivable यानी कि drawer can use it in either of the following ways, मतलब किसी भी तरीके से उस बिल्स रिसीवेबल का इस्तेमाल वो कर सकती है। कैसे है सबसे पहला case, he may keep it till the date of maturity. जब तक बिल मैच्योर नहीं हुआ है, जब तक बिल की due date ऑफ पेमेंट नहीं आई है, तब तक के लिए हो सकता है कि वो बिल अपने पास ही रख ले कि मैं ही due date पर इसकी पेमेंट रिसीव करूँगा या करूँगी। तो इसलिए फर्स्ट पॉइंट जो है वो ये बन जाता है कि keep it till the date of maturity. दूसरा केस बन जाता है कि वो अगर चाहे उस पैसे को, सॉरी, उस बिल को बैंक के पास जाकर बैंकर से डिस्काउंट करवा सकता है, लेकिन ऐसा डिस्काउंट जो है वो before the date of maturity होगा। डेट ऑफ maturity आने के बाद ऐसा नहीं हो सकता है, क्योंकि तब तो बिल मैच्योर हो चुका है। तो बिल मैच्योर होने में अभी वक्त है, आपको पैसे की पहले जरूरत पड़ गई। अगर आप एक ड्रॉअर के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो तो आप क्या करोगे, आप बैंक के पास जाकर उसे डिस्काउंट करवा सकते हो, मतलब कुछ कटौती कटवाकर फिर बैंक से पैसा ले सकते हो। लेट, लेट सपोज कि अगर हजार रुपए का बिल था, आपको बैंक ने साढ़े नौ सौ रुपए दे दिए, कहां तो आपको वेट करना पड़ता और फिर आपको हजार रुपए मिलने थे, किससे, ड्रॉई से, जिसकी लाइबिलिटी है, जिसने बिल्स पे करने हैं। लेकिन कहां आपको due date से पहले ही, बिफोर ही बैंक से साढ़े नौ सौ रुपए मिल गए। तो आपने ये सोचा कि चलो हजार ना सही, साढ़े नौ सौ तो मिल ही रहा है ना, मुझे अब जरूरत है पैसे की, तो इसलिए ऐसे केसेस को हम डिस्काउंटिंग के अंडर पढ़ेंगे। थर्ड केस जो है उसमें है कि he may endorse it to some other party before the date of maturity. देखो फिर से वही, before the date of maturity, अभी बिल मैच्योर नहीं हुआ है, उससे पहले किसी और को बिल ट्रांसफर कर दिया गया है। लेट सपोज एक ए था, एक बी पार्टी थी और एक सी पार्टी थी।
ए और बी के बीच में ट्रांजेक्शन हुई थी, मान लो ए को वो बिल रिसीव हुआ था, अब ए ने ना सी को पेमेंट करनी थी, तो उसने क्या किया, उसने ये बिल्स रिसीवेबल सी को ट्रांसफर कर दिया, मतलब due date पर बी को कहा तुम मुझे पेमेंट करने की बजाय तुम सी को पेमेंट कर दो, तो इसलिए इसे हम एंडोर्समेंट का केस कहेंगे। ये हम पहले भी सेशंस में समझ चुके हैं हल्का सा कंसेप्ट। लास्ट जो है वो क्या है, लास्ट है कि वो इस बिल को अपने बैंकर को भेज सकता है। देखो ये पॉइंट अलग था, इसमें था डिस्काउंट, इसमें था कि उसी वक्त हमें बैंक ने कुछ पैसे काट कर पैसे दे दिए, लेकिन यहां पर है कि आपका बैंकर आपका एजेंट बनकर काम कर रहा है, आपके बिहाफ पर पैसे कलेक्ट कर कर आपको दे रहा है, तो इसलिए इसमें डिस्काउंट वाला कंसेप्ट नहीं आएगा, इसमें एक अलग तरीके से एडजस्टमेंट्स की जाएंगी। तो I hope कि आपको हल्का हल्का मीनिंग सा समझ में आया। चलिए अब हम डिस्कस करते हैं इन डिटेल कि किस तरीके से अकाउंटिंग ट्रीटमेंट या यूं कहूंगी जर्नल एंट्रीज हो सकती हैं अगर बिल due date तक ड्रॉअर के पास ही रहता है तो। So the accounting treatment of bill depends on the use of bills receivable by the holder of the bill. इसलिए जो सबसे पहला केस होल्डर के पॉइंट ऑफ व्यू से, मतलब बिल्स रिसीवेबल, बिल्स रिसीवेबल कौन होल्ड करता है? ड्रॉअर। अभी अभी आपको ये बात समझाई है। So when bill is retained by the drawer, मतलब उसके ही पोजेशन में है till the date of maturity, तो क्या जर्नल एंट्रीज पास होंगी? देखो दो पार्टीज हैं, एक ड्रॉअर है और एक ड्रॉई है, तो दोनों की बुक्स में क्या जर्नल एंट्रीज होंगी ये आपको समझाई गई हैं। तो एक साइड पर आपको in the books of drawer वाली जर्नल एंट्रीज बताई जा रही हैं और दूसरे साइड पर ड्रॉई की बुक्स में क्या जर्नल एंट्री होंगी ये बताया जा रहा है। सबसे पहले आपको इतना तो अभी पता चल गया है, आपने class 11 में अभी तक जितनी भी जर्नल एंट्रीज या लेजर अकाउंट्स वगैरह बनाने सीखे हैं, आपको इतना पता चल गया है कि जिसकी बुक्स हों, जैसे लेजर में अकाउंट्स में कहते होते थे कि जिसके नाम का खाता बन रहा है उसमें उसी का नाम नहीं आता है, तो यहां पर ऐसा ही कुछ कंसेप्ट है। अगर हम ड्रॉअर की बुक्स ही बनाएंगे तो जर्नल एंट्री में ड्रॉअर नहीं आएगा। अगर हम ड्रॉई की बुक्स में एंट्रीज करेंगे तो ड्रॉई की बुक्स में ड्रॉई का ही नाम नहीं आएगा। अब जर्नल एंट्रीज देखो क्या बनेंगी। सबसे पहले भाई बिल कब एग्जिस्टेंस में आता है? जब क्रेडिट पर कोई सेल परचेज हो तो एग्जिस्टेंस में आता है। तो इसलिए सबसे पहली जो जर्नल एंट्री है दोनों की बुक्स में जो बनेगी वो सेल परचेज वाली ही बनेगी। एक पार्टी सेल कर रही है, आपको सिर्फ ऐसे लिखा हुआ आएगा like A sold goods to B, सपोज करो आपको ये लिखा आता है A sold goods to B. अब ए के पॉइंट ऑफ व्यू से तो वो सेल्स है, तो ए क्या करेगा, drawee account debit to sales, मतलब बी अकाउंट डेबिट, क्योंकि बी को उसने सेल्स कर दी ना, तो जर्नल एंट्री क्या बनेगी, डेबिट दी रिसीवर, किसको गुड्स रिसीव हुई, बी को, तो B account debit to sales, ये जर्नल एंट्री बन जाएगी। लेकिन सेम यही देखो, अगर बी की बुक्स में भी एंट्री पास करनी हो तो बी के पॉइंट ऑफ व्यू से तो वो परचेज बन गई ना, तो इसलिए बी अपनी बुक्स में क्या एंट्री पास करेगा, बी करेगा purchases account debit to drawer. Drawer क्यों लिखा मैंने यहां पर, क्योंकि अगर आप खुद सोचकर देखो ड्रॉअर वो है जिसने सेल की है, मतलब यहां पर अगर मैंने आपको कहा था डेबिट द रिसीवर वाला रूल लगाओ, तो यहां पर क्रेडिट द गिवर वाला, देने वाला कौन है, गुड्स, गुड्स देने वाला बी को ए है, तो इसलिए इसमें ए लिखा हुआ आएगा। और ऑटोमेटिकली देखो अगर ये in the books of A है और ये in the books of B है, तो ए की बुक्स में ए का नाम नहीं आया, बी आया है। बी की बुक्स में ए का, सॉरी बी का नाम नहीं, ए आया है। ठीक है, बिल्कुल इसी तरीके से अब बिल बनेगा। अब देखो बिल कैसे बनेगा। जो ड्रॉअर है, हमने अभी अभी पढ़ा है, ड्रॉअर के पॉइंट ऑफ व्यू से वो बिल्स रिसीवेबल होता है और एसेट होती है। एसेट्स का कौन सा बैलेंस होता है, एसेट्स का डेबिट बैलेंस होता है। तो इसलिए ये जो बिल्स रिसीवेबल है वो डेबिट होगा, और जो ड्रॉई यहां पर डेबिट हुआ है अब वो बंदा बन जाएगा बिल देने वाला, बिल्स रिसीवेबल को देने वाला। तो क्रेडिट द गिवर का रूल लगाकर अब यहां पर ड्रॉई को क्रेडिट कर दो, यानी कि टू बी यहां पर क्रेडिट हो जाएगा। बहुत ही सिंपल है कि जो यहां पर डेबिट हुआ है वो यहां क्रेडिट होकर क्लोज हो जाएगा। उसकी जगह कौन ले लेगा, उसकी जगह एक एसेट ले लेगी। एसेट्स का मैं फिर से बता रही हूं कि डेबिट बैलेंस होता है, तो इसलिए ड्रॉअर की बुक्स में बिल्स रिसीवेबल अकाउंट डेबिट हो जाएगा। अब अगर हम ड्रॉई के पॉइंट ऑफ व्यू से यही सेम केस समझें तो देखो ड्रॉई की बुक्स में ड्रॉअर पहले क्रेडिट हुआ था, दैट मीन्स जो बंदा क्रेडिट होता है दैट मीन्स वो हमारी लाइबिलिटी बनता है ना। अब वो बंदे की लाइबिलिटी हम खत्म कर रहे हैं, उसकी जगह पर कौन एग्जिस्टेंस में आ रहा है, उसकी जगह पर बिल्स पेबल नाम की लाइबिलिटी एग्जिस्ट में आ, एग्जिस्टेंस में आ रही है, और लाइबिलिटीज का होता है भाई क्रेडिट बैलेंस। तो इसलिए बिल्स पेबल टू लिखकर यहाँ पर क्रेडिट हो रहा है और जो ड्रॉर यहाँ पर क्रेडिट पहले हुआ था वो अब यहाँ पर उल्टा मतलब डेबिट होकर क्लोज हो रहा है। तो इसलिए जर्नल एंट्री क्या होगी? क्या हम B account debit to bills payable लिखेंगे? नो, गलत है, क्योंकि बी की बुक्स है, बी की बुक्स में बी का नाम तो आ ही नहीं सकता। तो इसलिए जो करेक्ट जर्नल एंट्री बनेगी वो क्या बनेगी? A account debit to bills payable account. तो आपने ये बी अकाउंट डेबिट नहीं करना है। अब लास्ट में, last but not the least मैं कहूँगी अभी, क्योंकि यही केस है अभी हमारे पास कि टिल ड्यू डेट अगर बिल जो है वो यहाँ पर ही रहा है, मतलब ड्रॉर के पास ही रहा है, तो देखो ड्यू डेट पर क्या होगा, इसे पैसे रिसीव होंगे, ये पैसे पे करेगा। अगर ये पैसे पे कर देगा तो इसकी बिल्स पेबल नाम की लाइबिलिटी खत्म हो जाएगी ना। अब अगर लाइबिलिटी खत्म होगी तो दैट मीन्स पहले वो क्रेडिट हुई है, अब वो डेबिट हो जाएगी, तभी अकाउंट बैलेंस होगा ना, तभी लेजर अकाउंट्स बैलेंस होंगे उसके, तभी वो खत्म होगा। तो इसलिए क्या किया जाता है, जो बिल्स पेबल अब दूसरी एंट्री में क्रेडिट हुआ था उसे हम यहाँ पर डेबिट कर देंगे और यहां इसकी तरफ से इसका बैंक बैलेंस कम हो जाएगा, तो इसलिए ये टू बैंक अकाउंट कर कर अपना बैंक बैलेंस रिड्यूस कर देगा, मतलब उसे क्रेडिट कर देगा। क्रेडिट दी गिवर, इसके बिहाफ पर पैसा देने वाला कौन है? बैंक है। मैंने आपको अर्लियर सेशंस में class 11 के ये समझाया हुआ है कि जो बैंक होता है इसे हम पर्सनल अकाउंट के अंडर कवर करते होते हैं, क्योंकि बैंक एक अलग से इंस्टीट्यूशन होती है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, तो इसलिए बैंकर को आपने एक पर्सन वाले रूल से ट्रीट करना है। डेबिट द रिसीवर जब पैसा आता है, क्रेडिट द गिवर जब आपके बिहाफ पर आपका बैंक आप कोई पेमेंट कर रहा है। तो ये आ गई ड्रॉई की बुक्स में एंट्री। लेकिन अगर अब हम ड्रॉर की बात करें तो इसे पैसे रिसीव हो रहे हैं, इसका बैंकर इसके बिहाफ पर पैसे रिसीव कर रहा है, मतलब इसका बैंक बैलेंस बढ़ा रहा है, तो क्या करेगा ये बैंक अकाउंट को डेबिट कर लेगा, डेबिट द रिसीवर का रूल लगाकर, और इसकी ये वाली एसेट जो पहले डेबिट होकर ओपन हुई थी, अब इसके अगेंस्ट पैसा क्योंकि मिल चुका है तो ये इसे क्रेडिट कर कर इस बिल्स रिसीवेबल नाम के खाते को क्लोज कर देगा। जब खुला था तो डेबिट हुआ था, जब ये खाता बंद हो रहा है तो ये क्रेडिट हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से जर्नल एंट्रीज पास कर दी जाएँगी। और जो ये ब्रैकेट में मैंने नरेशन लिखी हुई है ये नरेशन भी साथ में लिख दी जाएगी और जर्नल एंट्रीज जो हैं वो ड्रॉर और ड्रॉई की बुक्स में कंप्लीट हो जाएँगी। आई होप कि आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ गई ये जर्नल एंट्रीज। चलो अब एक क्वेश्चन देखते हैं ताकि आपको ये और भी बेटर तरीके से क्लियर हो जाए।
देखिए, आज के लिए जो मैंने ये क्वेश्चन कंसीडर किया है वो है Question no. 3, जो कि मेरे पास class 11 की Haryana edition के अकॉर्डिंगली DK Goel की बुक है। इसमें Page no. 18.63 पर हमारे पास ये अवेलेबल है। Let's read the question कि ये क्या है। On 1 January 2019 Ajay sold goods to Bhushan for rupees 50,000। देखो, आपको इस लाइन को पढ़ने से ही पता चल जाना चाहिए कि कौन ड्रॉअर बनेगा और कौन ड्रॉई बनेगा। हमें पता है कि जो गुड्स सेल करता है वो ड्रॉअर बनता है और जो गुड्स रिसीव कर रहा होता है, मतलब परचेजर ऑफ गुड्स होता है, वो ड्रॉई बनता है। तो इस लाइन से ही आपको पता चल जाना चाहिए कि अजय ड्रॉअर है और भूषण ड्रॉई है। Ajay draws a bill of exchange for 2 months for the amount due, which Bhushan accepts and returns it to Ajay. तो मतलब ड्राफ्ट भी बना, ड्राफ्ट बनने के बाद एक्सेप्टेंस भी हो गई, बिल बनकर तैयार हो चुका है, 2 महीने का बिल है। Bhushan met the bill on the due date. Bhushan ने ड्यू डेट पर पेमेंट कर दी है। मेट दी बिल का मतलब ये होता है कि पेमेंट हो गई है। अब कोई ऐसी लाइन नहीं लिखी हुई जिससे ऐसा पता चले कि भाई बिल डिस्काउंट करवा लिया या आगे बैंकर को कलेक्शन के लिए भेजा है या किसी और थर्ड पार्टी को एंड्रोस किया है। तो सिंपल इसका मतलब ये है कि ये बिल रिटेन ही किया गया है ड्रॉअर के द्वारा, मतलब ड्यू टाइम तक अजय के पास ही बिल रहा है। हमने दोनों की बुक्स में जर्नल एंट्रीज पास करनी है। तो चलिए देखते हैं फटाफट से कि कैसे ये जर्नल एंट्रीज पास की जाएंगी। सबसे पहले तो एक बात देखो, मैंने आपको समझाने के लिए ये जर्नल एंट्रीज ऐसे की हैं, लेकिन आप पूरा परफॉर्मा बकायदा बनाओगे, वो date, particulars, ledger folio, debit credit या अमाउंट अमाउंट वाले कॉलम्स बनाओगे, जैसा कि आपको पहले भी बताया गया है जर्नल एंट्रीज वाले सेशंस में, फिर ही आप ये जर्नल एंट्रीज पास करोगे। तो अगर मैं अब बात करूं सबसे पहले in the books of Ajay, जो कि मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूं कि ये, ये बंदा ड्रॉअर है, तो इसकी बुक्स में जो जर्नल एंट्रीज पास होंगी वो क्या होंगी। देखो, सबसे पहले सेल ऑफ गुड्स की, इसने भूषण को गुड्स सेल की हैं। अब आप दिमाग में सोचकर देखो, सोल्ड गुड्स टू भूषण, इसकी जर्नल एंट्री क्या होगी। Bhushan account debit to sales, 1 जनवरी 2019 की ये एंट्री है, 50,000 की अमाउंट से ये फर्स्ट जर्नल एंट्री हो जाएगी। अब अगर मैं भूषण की बुक्स में बात करूं, यानी कि ड्रॉई की बुक्स से बात करूं कि क्या एंट्री होगी, सेम यही डेट, लेकिन भूषण की बुक्स में परचेज के पॉइंट ऑफ व्यू से ये जर्नल एंट्री होगी, तो एंट्री बन जाएगी purchases account debit to Ajay account 50,000 50,000। अब, अब देखो बिल बना, अब जो अजय था वो था ड्रॉअर, अब इसके पॉइंट ऑफ व्यू से बिल्स रिसीवेबल आएगा एग्जिस्टेंस में, जो कि एक एसेट होता है, तो सेम यही डेट रखनी है, बिल की एंट्री आएगी bills receivable account debit to Bhushan's account fifty thousand fifty thousand. ये bill made, bills receivable received या हम इसे एक्सेप्टेंस रिसीव्ड का नाम भी दे सकते हैं, क्योंकि जब हमें भूषण एक्सेप्टेंस दे देगा तभी तो अजय जो है इसके लिए ये बिल्स रिसीवेबल एसेट बनेगा, तो इसलिए यहाँ पर नरेशन की फॉर्म में एक्सेप्टेंस रिसीव्ड लिखा जा सकता है। लेकिन अब हम बात करें भूषण की, तो इसकी बुक्स में क्या जर्नल एंट्री होगी? इसकी बुक्स में बिल्स पेबल एक लाइबिलिटी की फॉर्म में एग्जिस्टेंस में आएगा, तो इसलिए एंट्री बनेगी अजय अकाउंट डेबिट, जो कि पहले क्रेडिट हुआ था अब डेबिट हो जाएगा, टू बिल्स पेबल अकाउंट, ये आ जाएगा इसके पॉइंट ऑफ व्यू से एक्सेप्टेंस गिवन। अब due date कब बनेगी? देखो दो महीने का बिल है, एक जनवरी से एक फरवरी, एक महीना हुआ, फिर एक फरवरी के बाद एक मार्च, ये हुआ दूसरा महीना पूरा, फिर हमने इसमें ऐड कर दिए थ्री डेज ग्रेस के, तो बन गया फोर मार्च हमारी due date. अब फोर मार्च को due date पर अजय को पैसे मिल जाएंगे, तो अजय क्या करेगा? बैंक अकाउंट डेबिट टू किसके अगेंस्ट मिले हैं? इस एसेट के अगेंस्ट मिले हैं। जब ये एसेट आई थी तो हमने इसे डेबिट कर दिया, जब ये एसेट जा रही है मतलब इसके अगेंस्ट हमें पैसे मिल रहे हैं, तो हम इसे क्रेडिट कर कर इसके अकाउंट को क्लोज कर देंगे। तो जर्नल एंट्री बनेगी bank account debit to bills receivable account fifty thousand fifty thousand. तो इस तरीके से अजय को due date पर पेमेंट मिल जाएगी। अब अगर हम लास्ट में बात करें भूषण की बुक्स में, तो ये पेमेंट देगा तो इसकी लाइबिलिटी खत्म हो जाएगी। तो सेम वही फोर्थ मार्च को इसकी बुक्स में एंट्री आएगी bills payable account debit to bank account payment made on due date, narration लिखी जाएगी और फिफ्टी थाउजेंड की पेमेंट जो है वो कर दी जाएगी। तो कुछ इस तरीके से हमारा ये पर्टिकुलर क्वेश्चन जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। I hope कि आपको आज का ये सारा का सारा कंसेप्ट और स्पेशली ये फर्स्ट एक केस की अकाउंटिंग ट्रीटमेंट की अगर बिल due date तक ड्रॉर के पास ही रहता है तो किस तरीके से अकाउंटिंग ट्रीटमेंट दी जाती है, जर्नल एंट्रीज पास की जाती हैं, ये बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया। चलिए काइंडली डू सम ऑनर्स, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने अभी तक नहीं किया है। वीडियोस को शेयर करना, लाइक करना और अपने व्यूज कमेंट बॉक्स में शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिए। Thank you so much for watching the video and have a nice day.